तो कैसे हो दोस्तों मैं बहुत बढ़िया दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंसव मजिदार है इसलिए सीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा दोस्तों आज के इसीडियो में हम बात करेंगे कि क्या डॉक के साथ सौना सही है या फिर गलत है क्योंकि बहुत सारे लोग पुछ रहे थे कि प्लीज बताईए कि डॉग के साथ सोने से कोई health problem हो या फिर किसी भी तरीके का problem हो तो प्लीज बताईए तो दोस्तो इस वीडियो में हम दोनों टॉपिक पर बात करेंगे कि डॉग के साथ सोने से क्या फाइदा है और क्या नुकसान है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि डॉक के साथ सोने से फाइदा क्या है फिर हम बात करेंगे कि डॉक के साथ सोने से नुक्सान क्या है दोस्तो मैं बता दू कि बहुत सारे रिसर्च में ये पाया गया है कि अगर आप अपने डॉग के साथ सोते हो तो आपको बहुत ही अच्छी नींद आएगी जो कि आपके सेहत के लिए बहुत ज़्यादा लावकारी साबित हो सकता है तो इसके बज़त से आप अपने डॉग के साथ सो सकते हो लेकिन दोस्तो ये तो सर्वे का बाता और आर्टिकल की बात है अब दोस्तो हम बात करते हैं अपने एक्सप्रियेंस की क्योंकि मैं भी अपने डॉग के साथ कभी कभी सोता हूँ तो आप इस पिक्चर में देख सकते हो कि टॉमी कितना सांथ हो करके स्वया हुआ है अगर मैं अपना experience बताओ, इमानदारी से experience बताओ तो जब भी मैं अपने टॉमी के सास्थ होता हूँ सच में एक अलग type का feeling होता है वो और अलग तरीके का निंद आएगा दोस्तों ये जो बात मैं बोलना हूँ, हो सकता है कि आपको थासा awkward type में लगे क्योंकि जो dog lovers नहीं है, उनको ये चीज समझ में नहीं आएगी जिनके पास dog हैं, वो ही समझ पाएगा और इसी पर मैं एक बचपन की बात आपको सुनाना चाता हूँ जब मैं छोटा सा था, तो मेरे घर के आसपास बहुत सारी कुट्टे की बचे होते थे तो मैं उसको ले करके घर आ जाता था, और रात में वो जब चिलाता था तो फिर मैं उसको ले करके पास में ही सोता था, तो वो सांथ हो जाता था आप समझ सकते हो कि मैं बचपन से ही डॉग को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ खेर जो डॉग लवर्स नहीं है उनको लग सकता है कि क्या आदमी कर रहा है डॉग के साथ सोने की बात तो उनको ये बात समझ में नहीं आएगी खेर ये तो हो गया एक फाइदा का बात जब भी आप अपने डॉग के साथ सोते हो तो एक बहुत ही अच्छी निन आती है वेसे भी आप जिसे चाहो और वो आपके पास हो तो एक अलग तरीके का फिलिंग होता है खेर अब हम बात करते हैं कि डॉग के साथ सोने से नुकसान क्या है दोस्तों मेरा तो डॉग बहुत ही सान्त हो करके सोया हुआ है लेकिन कोई कोई डॉग क्या करता है कि वो रात में उठकर के आपके पैर के पास जाएगा फिर आपके गोदी में आकरके सोएगा तो रात में वो आपको डिस्टर्ब करता रहेगा तो रात भर आप सही तरीके से सो नहीं पाऊगे और यही चीज अगर बहुत दिन तक चलता रहा तो आपमें एक तरीके का बीमारी डवलप हो जाएगा क्योंकि आप सही तरीके से सोगे नहीं तो एक बीमारी होता जिसको insomnia कहते हैं और लोंग टर्म तक अगर आप सही से सोगे नहीं तो ये बीमारी आपमें हो सकती है क्योंकि आगे चल करके आपके हेल्थ के लिए बहुत ही बुरा साबित हो सकता है क्योंकि आप खुछ जानते हो कि अगर आपको अच्छी नींद नहीं मिली तो कल जा करके आपको एक अलग तरीके का ठकावट महसूस होगा और धीरे-धीरे करके अगर ये लोंग टर्म तक होता रहा तो आपके बॉड़ी के हर ओर्गन पे गलत असर परेगा क्योंकि रात को सोने के बाद हमारा बॉड़ी बहुत ही अच्छे तरीके से वग करता है और अगर अच्छी नींद ना हो तो ये बॉड़ी धीरे-धीरे कमजोर परने लग जाएगा तो बेटर होगा कि अगर आपका डॉग रात में तंग करता है तो उसके लिए अलग से एक प्यारा सा घर बना दे उसी के लिए स्पेसल जिसमें जा करके वो सोए दोस्तो मैं भी अपने टॉमी के लिए एक प्यारा सा घर बनाया हूँ वो इसी में जा करके सोता है और जब ये बहुत ज़्यादा जिद करता है तो ये फिर मैं इसे अपने पास सुलाता हूँ खेर यही था हमारा आज का वीडियो होप करता हूँ कि आपको काफी अच्छा लगा होगा दोस्तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपको क्या लगता है कि डॉक के साथ सोना चाहिए या फिर नहीं सोना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि डॉक के साथ नहीं सोना चाहिए और आप अपना opinion जरूर बताइएगा टॉमे रुख जाओ अब खत्म होने वाला है वीडियो और भाई भी कहे देना ठीक है और दोस्तों मैं बता दू कि अपना वीडियो बस यहीं तक था और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि यह वीडियो कैसा लगा दस में से कितना नमर देना चाहोगे आठ या नौ या दस क्योंकि हमें पता चल पाएगा कि यह information कैसा था और दोस्तों अगर फर्स टाइम इस चेनल पे आयो हो तो इस टेनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरीके का रेड कलर में सब्सक्राइब नीचे लिखा होगा और बिल का आइकन को भी दबा देना दोस्तों इसी तरीके का और भी informative information आपको चाहिए तो एक एप है जिसका नाम है dog and order प्लेश टोर पर मिल जाएगा उसके लिंक में description में डाल दूगा आप उसे इंस्टाल कर सकते हो क्योंकि उसमें और भी बहुत सारी information आपको मिल जाएगी दोस्तों मिलते रेंगे बहुत सारी वीडियो में तब तक लिए ठेक कियो बाइबा जहें तौमी बाई बाई बोल दो बाई